उसके बाद है जो हम लोग को पढ़ना है ऑक्सो एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस। फॉस्फोरस का कुछ ऑक्सो एसिड्स के बारे में। ऑक्सो एसिड्स का मतलब फॉस्फोरस ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके कुछ एसिड्स बनाते हैं जिसको ऑक्सो एसिड कहा जाता है। और इस ऑक्सो एसिड का जो है सो ज़्यादातर एग्जाम में स्ट्रक्चर पूछा गया। ऑक्सो एसिड का नाम तो नहीं, लेकिन एग्जाम में स्ट्रक्चर पूछा गया है। सीधा क्वेश्चन रहता है कि write the structure of the following compounds, जिसमें से ऑक्सो एसिड में दो तीन हमेशा रहता है, पाँच नंबर का क्वेश्चन रहता है, एक स्ट्रक्चर का एक नंबर रहता है। तो सभी मॉलिक्यूल्स का स्ट्रक्चर सिर्फ उसमें जो है सो ड्रॉ करके दिखाना रहता है। देखते हैं इसका ऑक्सो एसिड्स का नाम और स्ट्रक्चर। एच पी ओ थ्री जिसका नाम है मेटाफॉस्फोरिक एसिड, और इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है, P double bond O single bond O H के साथ और कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है ऑक्सीजन के साथ। उसी तरह से H three P O two, H three P O two का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है, नाम है हाइपोफॉस्फोरस एसिड। उसके बाद है H three P O three, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, H three P O three phosphorus acid कहते हैं, स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। H three P O four phosphoric acid, structure कुछ इस तरह से होता है। उसके बाद है H four P two O three pyrophosphorus acid, structure देखोगे तो दो फॉस्फोरस एटम आपस में एक ऑक्सीजन के द्वारा जुड़ा हुआ है। ध्यान से देखोगे कि दो फॉस्फोरस का कंपाउंड आपस में एक ऑक्सीजन के द्वारा जुड़ा हुआ है। उसी तरह से H four P two O seven नाम है पायरोफॉस्फोनिक एसिड, इसमें भी दो फॉस्फोरस एटम का कंपाउंड जो है सो एक ऑक्सीजन के द्वारा जुड़ा हुआ है ब्रिज के द्वारा। उसके बाद है इसी तरह से और भी ऑक्सो एसिड जो कि है यह एच पी ओ थ्री का होल थ्री, जिसको बोलते हैं साइक्लोमेटाफॉस्फोरिक एसिड। उसका स्ट्रक्चर देखोगे ध्यान से तो कुछ इस तरह से होता है, साइक्लिक का स्ट्रक्चर है। उसके बाद है और एक मॉलिक्यूल एच पी ओ थ्री का होल एन, एन पे डिपेंड करेगा कितना number of H three H P O three का मॉलिक्यूल्स है। तो अगर चार रहेगा तो चार मॉलिक्यूल इस तरह छापना है, अगर तीन रहेगा जो कि तीन के लिए हम बना चुके हैं कुछ इस तरह से, इसका नाम है पोलीमेटाफॉस्फोरिक एसिड। यह सब स्ट्रक्चर को एक बार खुद से ड्रॉ करके देख लोगो, क्योंकि एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सीधा पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछता है, पाँच कंपाउंड का नाम दिया हुआ रहेगा या तो फॉर्मूला दिया हुआ रहेगा, बोलेगा पाँच स्ट्रक्चर बनाए और प्रत्येक एक नंबर का रहता है। तो प्रत्येक स्ट्रक्चर को एक बार खुद से ड्रॉ करके देखोगे ताकि हमेशा के लिए लर्न हो जाए। इसमें जो पहला क्वेश्चन है How do you account for the reducing behaviour of H three P O two on the basis of structure, कि एच थ्री पी ओ टू के स्ट्रक्चर के आधार पर कैसे बता सकते हो कि एच थ्री पी ओ टू एक रिड्यूसिंग बिहेवियर रखता है। H three P O two एक रिड्यूसिंग बिहेवियर रखता है। रिड्यूसिंग बिहेवियर का मतलब है रिड्यूसिंग कैरेक्टर। रिड्यूसिंग कैरेक्टर कैसे आता है? तो जब हाइड्रोजन एटम देता है, सिर्फ हाइड्रोजन एटम देने से रिड्यूसिंग कैरेक्टर आता है। तो एच थ्री पी ओ टू का स्ट्रक्चर देख के बताइए कि क्या यह हाइड्रोजन एटम देने के लायक है, तो वह रिड्यूसिंग कैरेक्टर रखेगा। तो एच थ्री पी ओ टू का स्ट्रक्चर देख लेते हैं हम लोग। यह है आपका H three P O two का स्ट्रक्चर। इसमें देखोगे तो दो हाइड्रोजन एटम डायरेक्टली फॉस्फोरस से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, लेकिन यह हाइड्रोजन जो है ऑक्सीजन से जुड़ा है और ऑक्सीजन जुड़ा है फॉस्फोरस से। तो इस हाइड्रोजन का हम लोग बात नहीं करेंगे रिड्यूसिंग कैरेक्टर में, वैसे हाइड्रोजन का बात करेंगे रिड्यूसिंग कैरेक्टर में जो डायरेक्टली फॉस्फोरस से जुड़ा है। तो इस फॉस्फोर, इस H three P O two में दो ऐसा हाइड्रोजन है जो कि डायरेक्टली फॉस्फोरस से जुड़ा है, और यही हाइड्रोजन एटम जो है सो कारण है रिड्यूसिंग कैरेक्टर का, क्योंकि जब भी यह मॉलिक्यूल टूटेगा तो दो हाइड्रोजन एटम डायरेक्टली लिबरेट कर सकता है। तो यह ध्यान रखोगे कि वैसे हाइड्रोजन एटम जो डायरेक्टली फॉस्फोरस अटैच्ड है वह हाइड्रोजन एटम रिड्यूसिंग कैरेक्टर के लिए है, जबकि वे हाइड्रोजन एटम जो ऑक्सीजन से जुड़ा है अगर वह हाइड्रोजन एटम देता है तो यह इसका एसिडिक नेचर को बताता है, एसिडिक नेचर को बताता है, जिसको बोलते हैं बेसिसिटी, है ना। तो H three P O two में दो क्वेश्चन बना कि H three P O two reducing behaviour का है क्यों, तो इसका आंसर देंगे because जिसके पास है दो ठो हाइड्रोजन एटम जो डायरेक्टली फॉस्फोरस जुड़ा है और ये किसी दूसरे एटम को दे सकता है। दूसरा क्वेश्चन हुआ कि H three P O two का बेसिसिटी क्या है, यानी कि H three P O two acid है तो क्यों है, क्योंकि वह एच प्लस दे सकता है, क्योंकि एक ओ एच का मॉलिक्यूल है और जब भी ओ एच से एच प्लस निकलेगा तो एसिडिक बिहेवियर के लिए कहलाएगा, और जितना नंबर ऑफ एच प्लस वह लिबरेट करेगा ऑक्सीजन से सटा हुआ है तो उसको हम लोग बोलते हैं बेसिसिटी। तो इसका नंबर ऑफ बेसिसिटी क्या होगा, तो वन होगा, क्योंकि ये एक हाइड्रोजन ऑक्सीजन जुड़ा है और एक ही एच प्लस को दे सकता है। यही आंसर इसमें लिखा हुआ है कि in H three P O two जो हाइपोफॉस्फोरस एसिड है, two hydrogen atoms are bonded directly to किससे, फॉस्फोरस एटम, विच इम्पार्ट्स यानी जो दे सकता है reducing character to the acid, वही बताता है रिड्यूसिंग कैरेक्टर इस हाइपोफॉस्फोरस एसिड का। अगला क्वेश्चन है what is the basicity of H three P O four. H three P O four का बेसिसिटी क्या है, तो बेसिसिटी बोले क्या, number of H plus ion, basicity यानी number of H plus ion जो ऑक्सीजन से जुड़ा है। तो एच थ्री पी ओ फोर में कितना ऑक्सीजन से हाइड्रोजन जुड़ा है देखते हैं। H three P O four कितना ऑक्सीजन जुड़ा है, एक दो तीन, तो नंबर ऑफ बेसिसिटी क्या हो जाएगा H three P O four का, थ्री हो जाएगा।
उसके बाद है what happens when H three P O three is heated, कि जब फॉस्फोरस एसिड को हीट करते हैं तो क्या होता है। तो जब four mole of phosphorus acid को हीट करते हैं तो टूट जाता है three mole of H three P O four यानी फॉस्फोरिक एसिड में प्लस फॉस्फीन हम लोग को प्राप्त होता है। और यह रिएक्शन एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ध्यान दोगे कि जब फॉस्फोरस एसिड को हीट करते हैं टूट जाता है फॉस्फोरिक एसिड प्लस फॉस्फीन में। यह था आपका ग्रुप फिफ्टीन का टोटल टॉपिक्स जो कि हम लोग को क्लास ट्वेल्व में पढ़ना है। अगले वीडियो से हम लोग ग्रुप सिक्सटीन के बारे में चर्चा करेंगे। तो ग्रुप फिफ्टीन में अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई ऐसा क्वेश्चन जो कि ना नहीं बनता है, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें ताकि उसका आंसर का पता हो सके आप लोगों को।